अक्टूबर 2022 में UPI ने एक नया milestone अचीव कर लिया है और USA और चाइना जैसे देश इस बात से बहुत ही चिंता में है तो कि UPI ने एक महिने में 7 billion transactions कर लिया है मतलब जैसे कि आपने किसी को भी UPI की मदद से 500 पे बेजे तो वो एक transaction होगा और ऐसे करके सिरफ अक्टूबर में 7 billion transactions हुई है इंडिया में जो कि जब से UPI शुरू हुआ है एक महिने में सबसे ज्यादा है और अब इस बात से USA और चाइना इतने चिंता में क्यों है इससे पह Visa card को काफी ज़्यादा amount में loss हो रहा है क्योंकि इंडिया में 90% credit cards में इनकी dominance है और हर एक transaction से इने कुछ percentage amount मिलते है और अपके टाइम में तो UPI बवाल ही मचा रहा है और credit cards को लोग बहुत ही कम importance देते हैं या use करते हैं कहने का मतलब यह है कि मान लो आपके phone की battery down हो जाए य इसका की नाम है रूपे card जिसको की Indian government भी internationally काफी ज़्यादा promote करती है तो अब यह American companies करें तो क्या करें तो बताते हैं कि China को क्या प्रशानिया UPA से हैं तो जैसे हमारे यह UPA है वैसे ही चाइना में union पे जो कि दुनिया के 180 देशों में accepted है पर चाइना को दिख दीए है फिर इस ऐसे देश ओ रहे हैं जो कि UPA को adopt करना चाहते हैं तो यह देखकर चाइना कभी पसीने चूट रहे हैं कि इंडिया ने यह क्या बना गया है ऐसी और informative वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर करकर हम इस पोर्ट जलुक रहे हैं थैंक कि मिलते हैं अगली बना